Hello friends, standard 11, we are talking about the, uh, cash book and its types. उसमें देखेंगे एग्जाम्पल 5, 3 नंबर का एग्जाम्पल वैसे ही 4 नंबर का है, कैश और बैंक वाला, बराबर। उसमें 2 कॉलम ईयर में यहाँ तीसरा सम जिसमें डिस्काउंट और बैंक दोनों लिखा है, तो वो कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। यहाँ देखो, from the following transaction prepare the bank and discount column cash book in the book of the Suresh stores. Suresh stores पे हमें लिखनी है। तो यहाँ cash book of the Shri Suresh store from June 2015, यहाँ लिखा है जून 2015। बैंक ओवरड्राफ्ट, ओवरड्राफ्ट दिया, डिस्काउंट की तो, तो कोई बैलेंस होता नहीं है क्योंकि यहाँ से टोटल ही करना पड़ता है। और यहाँ बैंक ओवरड्राफ्ट दिया है, ओवरड्राफ्ट कहाँ लिखेंगे, यहाँ क्रेडिट साइड, बैंक ओवरड्राफ्ट यहाँ बैलेंस करके यहाँ क्रेडिट साइड लिखना है। बैंक बैलेंस दिया होता तो डेबिट साइड लिखते, बैंक ओवरड्राफ्ट दिया है यानी क्या लिखेंगे, क्रेडिट साइड लिखेंगे। Goods of the nine thousand, nine thousand sold to the Neela at the 10% trade discount. Neela gave a check after deducting discount which is the deposit in the bank. Okay, यहाँ सोल्ड किया है नीला को, 9000 का चेक है, नेम हमें लिखना नहीं है, सिर्फ सेल्स अकाउंट लिखेंगे। ओके, 9000 में से 10% माइनस कर दे, ट्रेड डिस्काउंट है उसकी एंट्री होगी नहीं। ओके, सिर्फ माइनस करके उसको निकाल देना है, यानी 9000 में से 10% यानी 900 माइनस करते तो 8100। कैश डिस्काउंट नहीं है तो डिस्काउंट के कॉलम में लिखेंगे नहीं। Okay, cheque of the 5000 issue to the Naina is fully settlement of the account of 50 50 એટલે 5050। ओके, यहां हमें इश्यू किया हुआ है, आ, चेक, यानी हमें दे, दिया हुआ है चेक, એટલે हमने उसको दिया है। 5000 का चेक था, उसमें 50 रुपीज हमने नहीं दिए, यानी वो क्या होगा, डिस्काउंट होगा। ओके, कम दिया यानी वो क्या बोलेंगे, डिस्काउंट बोलेंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है, पेमेंट किया हुआ है, यानी क्या करेंगे, क्रेडिट साइड लिखेंगे। यहाँ नैना में फि-, अ, डिस्काउंट में 50 rupees and 5000 rupees का चेक, यानी बैंक कॉलम में लिखेंगे। Commission of the eleven hundred, 1100 paid by the cheque, cheque से हमें कमीशन पेड किया है, यानी हमारा एक्सपेंस हुआ, पेमेंट हुआ, तो पेमेंट साइड क्रेडिट में लिखेंगे commission account 1100। Then goods of the 4000 sold to the, uh, Chandulal at the 10% trade discount and 10% cash discount. Chandulal made the payment immediately by the check. Check is deposit in the bank. यानी क्या करेंगे, ये देखो 400, 4000 में से 400 यानी 10% ट्रेड डिस्काउंट वो माइनस करना है थर्टी सिक्स हंड्रेड। ये मीन याद रखना है कि यही ये तो हम निकाल के फेंक ही देते हैं, उसको कैलकुलेट नहीं करते। अब उसके बाद टेन परसेंट डिस्काउंट, वो कैश डिस्काउंट, और ये माइनस करें थ्री टू फोर जीरो आएगा। ये थ्री टू फोर जीरो यहाँ लिखेंगे क्योंकि हमने सेल किया हुआ है, और थ्री सिक्स जीरो ये यहाँ ट्वेंटी फोर हंड्रेड लिख देंगे। ओके, देन उसके बाद एटीन हंड्रेड, यहाँ डेट गलत दी है, ट्वेंटी थ्री है वो लिखनी है। विपुल वाला रह गया, वो भी एक्सप्लेन कर दे। Vipul has given a cheque eleven hundred toward the amount payable eleven one twenty five is fully settlement account. यानी विपुल ने हमें चेक दिया है, यानी हमें मिला हुआ है, तो वन ट्वेंटी फाइव वो हमारा डिस्काउंट हुआ और इलेवन हंड्रेड हमारा क्या हुआ, चेक की अमाउंट हुई। ओके, ये उसके बाद में करना था, वो पहले हमने कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं। Eleven, eighteen hundred paid to the Devanshi by the cheque, Devanshi by the cheque, यानी देवांशी को हमने चेक दिया, कितना दिया, एटीन हंड्रेड का, तो उसकी एंट्री यहाँ लिखेंगे पेमेंट में credit side. Then cheque issue by the Vipul is dishonour. Okay, यहाँ विपुल ने जो भी चेक दिया था वो कैंसल हो गया, तो कैंसल हो गया यानी क्या करेंगे, उसके पास से जो पैसे मिले थे उसकी एंट्री करेंगे। ओके, तो यहाँ देखो Vipul account eleven hundred rupees, okay, bank हमारे अकाउंट में से काट देगी, बराबर। तो इलेवन हंड्रेड हमें बैंक को देना पड़ेगा, यानी क्या होगा eleven hundred and Vipul account. Okay, और दोनों का टोटल करके करना है, डिस्काउंट का टोटल वैसे ही लिखना है, इधर भी वैसे ही लिखना है, उसमें कोई डिफरेंट निकालना नहीं है, बराबर। उसके बाद यहाँ क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा हो रहा है, उसमें से ये माइनस करेंगे, यानी क्या होगा, बैलेंस निकलेगा एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड सिक्सटी, और ये डेबिट साइड है तो हमें कौन सी साइड लेना है, क्रेडिट साइड। ओके, eight thousand five hundred sixty. Same वैसा ही सम एक्सरसाइज में दिया हुआ है, वो आपको प्रैक्टिस के लिए करना है। कौन सी कॉलम, बैंक एंड डिस्काउंट वाली कॉलम वाला।